हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज देखिए हमने बहुत ही प्यारा parrot बनाया है। इसका आप पेयर बना के और डेकोरेशन में यूज कर सकते हैं। आप इसको दीवार पे भी हैंग कर सकते हैं। तो हमने देखिए इसको बहुत ही आसान तरीके से बनाया है। इसको हमने यहाँ से पूंछ से स्टार्ट किया और एंड इसकी चोंच पे हुआ है। तो अगर वीडियो आपको जरा सा भी अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं फंदे डालूंगी। यहाँ पे मैं टेन नंबर सिलाई ले रही हूँ और थोड़े से फंदे डालने हैं मुझे, सात फंदे। तो हम यहाँ पे सात फंदे से इसको स्टार्ट कर रहे हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। ये देखिए सात फंदे मैंने ले लिए। अब देखिए फर्स्ट रो जो है इसकी हम उल्टा बुन लेंगे ऐसे। सेकंड रो से हम यहाँ पे बनाएंगे। ये देखिए, ये देखिए सातों फंदे हमने उल्टे बुन लिए। अब दूसरी रो स्टार्ट होती है तो हम यहाँ पे parrot की पूंछ बना के तैयार करूंगी। तो देखिए आपको पैर ऐसे रखना है, जितनी लंबी आपको ये पूंछ रखनी है उस हिसाब से ऐसे देखिए यहाँ पे इस तरह से इसको सिलाई को डाल लेना है। ये देखिए फर्स्ट फंदे में हमने डाल लिया, यहाँ से लपेटा और ऐसे एक, दो, तीन, चार और पाँच। अब इनको हम ऐसे देखिए यहाँ से छोड़ देंगे। दूसरे फंदे में इनको ऐसे पास में कर लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ऐसे देखिए। अब तीसरे फंदे में ऐसे एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये आपको थोड़ा सा दिक्कत देगी पहली रो में पूंछ जब बनाएंगे, बाकी आसानी से आप बना पाएंगे। एक, दो, तीन, चार और पाँच। ये देखिए इस तरह से। अब यहाँ से देखिए दूसरे फंदे में एक, दो, तीन, चार और पाँच।
ये हो गया। अब यहाँ पे ये देखिए सातों फंदे में हमें ये डिजाइन डाल लेनी है, दो तीन चार और पाँच। अब देखिए एक दो तीन चार पाँच। तो देखिए इस तरह से यहाँ पे हमने ये फर्स्ट रो में इसकी पूंछ बना ली है। देखिए पूंछ आप छोटी बड़ी अपने हिसाब से कर सकते हैं। अब देखिए ये इस तरह से देखिएगा आपको, तो यहाँ से जो पांचों फंदे हैं इनका हम एक कर लेंगे ऐसे, जो पांच हमने ये अंटा लगा के बुना था ऐसे। देखिए दो तीन चार और पाँच छः सात, सातों फंदे, सात फंदे हमने लिए थे यहाँ पे स्टार्टिंग में। तो देखिए हमने सातों फंदे इस तरह से बना लिए। अब देखिए थोड़ा सा आपको ऐसे खिसका देना है, ये फंदा है जो अंदर के साइड को, ताकि ये बराबर रहे और एडजस्ट आपको अपने हिसाब से खींच के कर लेनी है। तो देखिए इस तरह से यहाँ पे इसकी पूंछ बन गई है। अब देखिए यहाँ से हम दोनों साइड से एक एक फंदा बढ़ाते हुए इसको बुनेंगे। तो देखिए एक बार हम पहले फंदे में से हम फंदा बढ़ाएंगे, एक बार ऐसे बुनेंगे, ये देखिए दूसरी बार ऐसे बुनेंगे, ये देखिए तो ये दो फंदे हो गए, इसको हम छोड़ देंगे। अब देखिए हम इसमें फ्रिल बनाएंगे, ये देखिए यानी कि छल्ले। तो दो तीन चार, ये वूल हमारी थोड़ी सी मोटी है तो हम चार टाइम लपेट रहे हैं। अगर आपकी पतली है तो आप पांच टाइम लपेटिएगा। दो तीन चार और पाँच, इसको हम यहाँ पे पकड़ लेंगे, ऐसे निकाल लेंगे। अब देखिए एक दो तीन चार, ये देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार, इनको हम ऐसे पकड़ लेंगे, ये देखिए ऐसे, एक दो तीन चार। अब देखिए लास्ट का जो फंदा है इस पे हम ये रिंग नहीं बनाएंगे, यहाँ पे हम इसको पीछे साइड से ऐसे बुनेंगे और ऐसे इस साइड से बुन लेंगे। तो एक फंदे से ये दो फंदे हो गए। तो देखिए यहाँ पे ये, ये फ्रिल इस तरह से आपकी आ जाएगी। इस साइड में देखिए हम पूरा उल्टा बुनेंगे, जो हमने फंदा ऐसे बुना है इनको हम ऐसे बुन लेंगे और जो ये देखिए फ्रिल डाली है इनका हम एक बनाते हुए जाएंगे लास्ट तक ऐसे।
ये देखिए, बहुत ही आसान है, इसको बिगनर्स भी आराम से बना लेंगे और बहुत ही जल्दी आप बना पाएंगे और देखने में काफ़ी प्यारा लगता है। तो देखिए इस तरह से देखिए यहाँ पे। अब देखिए एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जो ये फ्रिल है इसमें से आपको थोड़ा सा ऐसे कर देना है, तो आपकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी इसमें parrot में। तो देखिए ये सब आपको जितने छल्ले हैं इनमें से ऐसे सलाई डालनी है। देखिए तो ये बराबर आ जाएंगे और इसको ऐसे खींच देना है। देखिए इस तरह से, तो ये यहाँ से देखिए ये टाइट भी हो जाएगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए इस तरह से ये टाइट हो गया, यहाँ तक आ गया, तो एक भी छल्ला आपका निकलेगा नहीं। और देखिए ये एकदम से क्लीन बनेगा। अब देखिए वापस हम यहाँ से इस फंदे को ऐसे बुनेंगे और इसको ऐसे। तो देखिए एक फंदा हमने फिर से बढ़ा लिया और देखिए अब इस पे हम ऐसे एक दो तीन चार इसको हम ऐसे बना लेंगे। एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। एक एक फंदा दोनों तरफ से बढ़ता जाएगा। ये देखिए अब इस पे हम फिर बना लेंगे। एक दो तीन चार, जो हमने बढ़ाया था उस पे हमने फ्रिल बना ली। लास्ट वाले फंदे पे हमें एक बार ऐसे बुनना है और एक बार इस साइड से बुनना है। तो देखिए यहाँ पे फिर से फंदा बढ़ गया। और देखिए अब दूसरी रो आपको ऐसे ही करनी है। ये देखिए इनमें सब में से फंसा लेना है, आराम से ये फंस जाएगी सलाई। और सभी को ऐसे देखिए इस तरह से पकड़ के थोड़ा सा हल्का सा आप यहाँ से भी ऐसे सेट कर सकते हैं तो ये निकलेगा नहीं। देखिए इस तरह से इसको छोड़ेंगे तो ये यहाँ पे टाइट भी रहेगा आपका और ऐसे ये बन जाएगा। तो हम ऐसे ही देखिए यहाँ पे टोटल ग्यारह ये डिजाइन डाल लेते हैं। दो हमने डाल ली हैं तो हम और डाल लेते हैं, फिर हम आपको आगे का दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ से कुछ इस तरह से बन के आएगा। तो अब देखिए यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, टोटल हमने ये ग्यारह डिजाइन डाल ली हैं और यहाँ पे हमारे पास तीस फंदे आ गए हैं। तो इस तरह से आपको एक एक फंदा बढ़ाते हुए बनाना है और ग्यारह ये डिजाइन डालनी है। अब देखिए हम बारहवीं डिजाइन डालेंगे। ऐसे देखिए एक एक फंदा पहले हम ऐसे ही बुन लेंगे। ये देखिए चार। जैसे हम बना रहे थे ठीक वैसे ही अभी हम इस डिज़ाइन को कंप्लीट करेंगे। ये रो हम लास्ट तक बुन लेते हैं। तो देखिए बारहवीं रो हमने कंप्लीट कर ली। अब बारहवीं रो देखिए, इधर से हम सीधी बुनेंगे क्योंकि यहाँ पे ये गर्दन पे इसकी कंठी की तरह डिजाइन आनी चाहिए ऐसी, जैसे ये अंदर की साइड आ रही है। इधर से हम उल्टा बुन रहे थे, अब हम इस रो को जो बारहवीं रो है उसको हम सीधा बुन देंगे। तो देखिए लास्ट का हमने एक फंदा जिस पे हमने फ्रिल नहीं डाली है उसको भी हम ऐसे ही बुनेंगे। देखिए ऐसे बुनना सेम है लेकिन सीधे तरफ, ये गांठ जो है सीधे तरफ आनी चाहिए ऐसे। इसको आपको थोड़ा सा सेट कर देना है ऐसे पकड़ के, नहीं तो ये लूज हो जाते हैं थोड़ा सा, तो ध्यान रखिएगा। ऐसे देखिए इनको पकड़ के खींच देंगे नीचे की तरफ, तो हम इसको ऐसे ही पूरा करेंगे। अब देखिए हम इन फंदों को इधर से सीधा बुनेंगे। अब सीधे उल्टे की हम यहाँ पे दस सलाइयाँ बुन के कंप्लीट करेंगे। तो ये गर्दन का जो शेप है वो आएगा यहाँ पे। तो इस इधर से हम सीधा और उधर से उल्टा सिंपल बुनना है। तो हम ये देखिए इस तरह से बना लेते हैं, फिर हम आपको दिखाएंगे। सिंपल बुनना है, इधर से सीधा बुनेंगे, उस साइड से हम उल्टा बुनेंगे। तो प्लेन हम बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने दस सिलाई बना के कंप्लीट कर ली, इधर से सीधी और इधर से उल्टी। देखिए गांठ स्टिच जो है सारी हमारी उल्टे तरफ है। तो दस कंप्लीट हो गई। अब देखिए यहाँ से हम रेड कलर की वूल लगा लेंगे। तो हम यहाँ पे दो रो इसकी रेड कलर से बुनेंगे, ये देखिए। और इस वूल को साथ में ले जाना आप, नहीं तो आप एक नॉट लगा लीजिएगा। तो देखिए यहाँ से सारे फंदे हम रेड से ही बुन लेंगे। उल्टे तरफ से हमने ये रेड को ऐड कर लिया है और दो रो हम इसकी रेड की बनाएंगे। तो ये रो हम कंप्लीट कर, इधर से रो हमने कंप्लीट कर ली। अब देखिए इस साइड से हम इसको सीधा बुनेंगे, तो यहाँ पे ये दो रो कंप्लीट हो जाएंगे इसकी। और उल्टे तरफ से हम फिर से कलर चेंज कर लेंगे। अब देखिए वापस हम यहाँ पे ग्रीन कलर से बुनेंगे। तो उल्टे तरफ से हम फिर से ये कलर चेंज कर लिया मैंने। दो सिलाई हमने रेड की बुन ली है। तो पूरी रो हम ये ग्रीन से बुन के कंप्लीट करेंगे।
इस तरह से। और देखिए, अब देखिए हम इस तरीके की दस रो बना तो देखिए इस तरह से हमने ये छह रो बना ली हैं, दो रेड की, दो ग्रीन की, फिर दो रेड की। अब हम दस रो ऐसी प्लेन बुनेंगे ऊपर। तो यहाँ से हम ये ग्रीन कलर लगा लेंगे। अब रेड आगे हम चोंच में लगाएँगे, इसकी चोंच जब बुनेंगे तब। तो यहाँ से हम देखिए दोनों तरफ़ से ऐसे ही बुनेंगे, उधर से सीधा और इधर से उल्टा। तो टोटल हम दस सलाइयाँ बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। तो देखिए यहाँ पे हमने ये टोटल नौ सलाई बना ली हैं, दसवीं सलाई पे हैं। तो अब हमारे पास टोटल ये तीस फंदे हैं तो इधर से हम दस फंदे घटाएँगे, दस इधर से घटाएँगे। तो यहाँ पे देखिए ऐसे दो का एक करते हुए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। अब देखिए यहाँ से हम ये सारे फंदे ऐसे ही बुन लेंगे। ये चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस। देखिए एक हमारे पास ये वाला था। तो अब देखिए इधर से भी हम दस फंदा घटा देंगे ऐसे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और दस। अब धागा को पीछे करेंगे। अब इन फंदों को हम सीधा बुनेंगे और उधर से उल्टा। ये देखिए इस तरह से ऐसे। अभी देखिए हमें ऐसे ही बुनना है करीब दस सलाई इतना। ये वाला जो यहाँ से स्पेस आ रहा है इसके ऐसे आप नापेंगे यहाँ से फोल्ड करके, तो इसके बराबर आना चाहिए। तो लगभग यहाँ पे हम दस रो इन फंदों की बुन लेते हैं, फिर दिखा। तो देखिए इस तरह से इसको आपको बनाना है। यहाँ से ऐसे फोल्ड करके देख लेना है, तो ये बराबर आ रहा है। करीब दस सलाई बनाई है हमने। अब देखिए हम वापस यहाँ से ये रेड कलर लगा लेंगे। अब इसकी हम चोंच बनाएँगे। तो देखिए यहाँ से एक, दो, तीन, ये जो फंदे हैं हमारे पास इनको हम इधर से सीधा और उधर से उल्टा बुनेंगे। तो देखिए यहाँ से हमने एक सिलाई बुन ली। अब देखिए यहाँ से एक बार हम और इनको ऐसे ही बुन लेंगे। सीधे तरफ से हमें फंदा घटाना है, दोनों तरफ से एक एक फंदा घटाते हुए हमें बुनना है। ये देखिए ये हो गया। अब देखिए यहाँ से ऐसे दो का एक कर देंगे और ये देखिए ये हमें लास्ट के एक फंदे तक ऐसे ही करना है। यहाँ पे ऐसे दो का एक, उल्टी रो हम ऐसे ही बुन लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब इस साइड में ऐसे दो का एक, ये कर दिया ऐसे, यहाँ से ऐसे दो का एक। अब देखिए यहाँ से हम वापस इनको उल्टा बुनेंगे। यहाँ से देखिए ऐसे दो का एक, इधर से ऐसे दो का एक। अब देखिए लास्ट में बचे हमारे पास ये तीन फंदे, जिनको हम पहले उल्टा बुनेंगे ऐसे। और देखिए यहाँ से हम ये देखिए इसको ऐसे कर देंगे और इसको इस पे से गिरा देंगे। ये देखिए, और इसको हम थोड़ा सा लंबा खींच लेंगे फंदे को, इसमें से हम इसको काट के निकाल लेंगे। अब देखिए हमने इसकी सिलाई करनी है, तो देखिए इस तरह से हमें इसको यहाँ से ऐसे सिलना है। ये देखिए ये देखिए ये ऐसे सिल गया। आप देखिए इस साइड का ऐसे, ये देखिए ये हम यहाँ से इसी धागे को इधर ले लेते हैं, थोड़ा सा लूज छोड़ते हुए ऐसे। देखिए यहाँ पे टाइट नहीं करना है, नहीं तो ये खिंचा खिंचा हो जाएगा। आप कट करके भी कर सकते हैं।
यहाँ पे हम पक्का कर देंगे ऐसे। तो देखिए इस तरह से हमने इसकी सिलाई कर ली। अब देखिए इस तरह के मोती मैं ये चिपका दूँगी। अगर आपके पास नहीं है तो आई आप रेड कलर की बूल से बना सकती हैं इस जगह। तो अब मुझे थोड़ी सी इसमें कॉटन या फाइबर जो भी आपके पास है वो ले लेनी है। तो देखिए यहाँ से हम पहले, तो यहाँ पे हमने ये रेड कलर में ये देखिए इसी में से हमने ऐसे को डाल लेना है और चोंच की सिलाई करनी है ऐसे। देखिए तो हमने इसको रेड तक सिल दिया। अब देखिए हम यहाँ से नॉट लगाने के बाद ग्रीन कलर ले लेंगे। अब देखिए यहाँ से हम ये ग्रीन कलर से इसकी सिलाई कर देंगे। ऐसे हमने इसको फोल्ड किया और यहाँ तक हम इसकी सिलाई करते हुए आएँगे। देखिए ये वाली रो हमें ऐसे मैच कर देनी है, ऐसे देखिए पकड़ के पूरा इस तरह से। ये देखिए ये आप इस तरह से पकड़ लेंगे तो ये बराबर आ जाएगा, इधर उधर नहीं होगा। ये देखिए ये लाइनिंग जो है बराबर आ गई है। तो अब देखिए हम यहाँ से ऐसे सिलते हुए आएँगे। ये देखिए इस तरह से जो फंदा हमने साइड में लिया है वही हम उसको सिलेंगे और ये जो फ्रिल है इसको हम अंदर कर देंगे ऐसे सिलते हुए। ये देखिए थोड़ा सा हम यहाँ पे खुला छोड़ेंगे जहाँ से हम इसमें फाइबर फिल कर देंगे। ये देखिए ये देखिए इतना हम यहाँ से ये छोड़ देंगे। इसमें से हम सीधा करेंगे इसको। आप देखिए हमने सीधा कर लिया। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पे इसको फाइबर को भर देंगे। आप चाहें तो यहाँ पे कॉटन भी ले सकती हैं। इसका शेप यहाँ से आपको सेट कर देना है सिर का, और चोंच को थोड़ा सा अंदर के साइड में ऐसे कर लेना है। थोड़ा थोड़ा हम भर लेंगे और बहुत ज़्यादा नहीं भरना है आपको गर्दन में, क्योंकि गर्दन का शेप सही से आना चाहिए। ये देखिए तो इस तरह से और ये बहुत ही आसान तरीके से बनके कंप्लीट हो जाएगा। आप इसका पेयर बना सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने इसको बना लिया है। अब देखिए हम थोड़ा सा इसकी गर्दन को ऐसे यहाँ पे टाँक देंगे इस तरह से। आप चाहें तो ऐसे अगर हैंग कर रहे हैं दीवार में तो ऐसे भी रख सकते हैं, लेकिन अगर आपको इस तरह से रखने हैं तो आप यहाँ से थोड़ा सा धागा उठाएंगे और थोड़ा यहाँ से लेंगे इस तरह से बीच में से, इसको हल्का सा यहाँ पे ऐसे टाँक देंगे तो ये इस तरह से इसकी गर्दन का शेप ऐसे आ जाएगा। ये देखिए इस तरह से ये यहाँ से आ गया। अब हम इस बूल को कर लेंगे यहाँ से कट नॉट लगा के। अब देखिए जो इसकी चोंच है इसको भी हम शेप दे देंगे। तो ऐसे हम पहले यहाँ से एक ये देखिए रेड कलर की बूल को निकालेंगे और देखिए उल्टे तरफ से इधर से नीचे के साइड से हम इसको ऐसे करेंगे और हल्का सा हम यहाँ पे देखिए इस तरह से यहाँ से हमने ये निकाल लिया, हल्का सा हम इस साइड में ऐसे निकाल देंगे तो ये अपने आप ऐसे आ जाएगी। देखिए झुकी सी जैसे parrot की होती है। ये देखिए हल्का सा दबा देंगे इसको इस तरह से, और नहीं तो आप ऐसे टाँक भी सकते हैं इसको ऐसे। देखिए हम थोड़ा सा और आपको इस तरह से देखिए यहाँ से करा और यहाँ से हमने निकाला और देखिए यहाँ से अगर आपको ऐसे अच्छी नहीं लग रही है तो आप यहाँ से ऐसे भी जॉइंट हल्का सा कर सकते हैं। ये देखिए तो ऐसे ये टच बनी रहेगी यहाँ से। थोड़ा सा लूज छोड़ें इसको, ज़्यादा नहीं टाइट करें। एक बार हम और करके इसको पक्का कर देंगे।